Allahabad high court की लखनऊ बेंच ने हाथरस मामले में Uttar Pradesh की योगी सरकार को फटकार लगाते हुए पूछा है कि क्या हाथरस में गैंगरेप का शिकार हुई युवती किसी अमीर शख्स की बेटी होती तो भी क्या उसका अंतिम संस्कार ऐसे ही रात के अंधेरे में बिना परिवार की इजाजत के कर दिया जाता। सोमवार को हुई सुनवाई में हाथरस के DM और एसपी के अलावा पीड़िता के परिजन भी पेश हुए। उन्होंने इस मामले की सुनवाई UP से बाहर कराने की मांग की। पीड़िता के परिवार ने हाईकोर्ट में कहा कि ना तो उन्हें अपनी मृत बेटी का शव देखने दिया गया और ना ही अंतिम संस्कार करने दिया गया। DM ने कहा कि कानून और व्यवस्था की हालत खराब होने से रोकने के लिए ऐसा किया गया। गांव में भीड़ बढ़ रही थी और हालात बेकाबू हो सकते थे, इसीलिए सुबह का इंतजार ना करके शव को जला दिया गया। ये उनका अपना फैसला था। पीड़ित पक्ष की वकील सीमा कुशवाहा के मुताबिक अदालत ने इस पर कड़ा रुख अख्तियार किया। बकौल सीमा कुशवाहा, अदालत ने कहा कि जिस अंतिम संस्कार में गंगाजल का इस्तेमाल होता है उसमें प्रशासन ने केरोसिन तेल और पेट्रोल का इस्तेमाल कर शव जलाया। यह मानव अधिकार का उल्लंघन है। अदालत ने पूछा कि क्या किसी अमीर आदमी की बेटी को भी इसी तरह जला दिया जाता। सीमा कुशवाहा ने बताया कि कोर्ट में पीड़ित परिवार ने तीन मांग रखी है। उनकी मांग है कि मामले की जांच कर रही सीबीआई की रिपोर्टों को गोपनीय रखा जाए, मामला UP से बाहर स्थानांतरित किया जाए और मामले के पूरी तरह से खत्म होने तक परिवार को सुरक्षा प्रदान की जाए। जस्टिस पंकज मित्तल और जस्टिस राजन रॉय की बेंच ने गैंगरेप और हत्या का शिकार बनी युवती के पांच परिजनों और प्रशासनिक अफसरों के बयान दर्ज किए। हाईकोर्ट ने इस मामले का स्वतः संज्ञान लिया है। कोर्ट इस बात का परीक्षण कर रहा है कि क्या पीड़ित लड़की और उसके परिवार के मौलिक अधिकार का उल्लंघन हुआ है। क्या गरीब और दलित होने की वजह से सरकारी अमले ने संवैधानिक अधिकारों का उल्लंघन किया? क्या अंतिम संस्कार में सनातन हिंदू धर्म की रीतियों का पालन किया गया? क्या प्रशासन ने ये सब दमनपूर्वक, गैरकानूनी तौर पर और मनमाने ढंग से किया? अदालत ने सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले का हवाला देते हुए कहा था कि संविधान का अनुच्छेद 21 जीने का अधिकार देता है। इसमें मरने के बाद शव को गरिमा के साथ सम्मानजनक बर्ताव पाने का हक भी शामिल है। मामले की सुनवाई 2 नवंबर को होगी, जिसके लिए UP के एडीजी और गृह विभाग के विशेष सचिव को तलब किया गया है। Bureau report, GoNews.